हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सभी मैं सी चंचल आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल साटी सी लिगल एलप हिंदी में कई लोगों के mind में confusion चल रही है कि financial year 2022 से इसकी return कब भर सकते हैं उसके form कब अवलेबल होने वाले हैं online income tax के portal पर कब हम return बढ़ना start कर सकते हैं क्या इसकी last rate रहेगी तो काफी जादा confusion चल रही है तो आज हम इसके बारे में थोड़ा सा clarification आने की कोशिश करते हैं तो देखिए यहां पर अगर हम देखे तो अब तक यहां पर इसके बारे में जो forms है वो notify नहीं किये गए है यहां पर income tax के portal पर देखिए कोई भी इन फोर्म अब तक notify नहीं हुआ है तो हम रसोर्स से इसके बारे में पता चला है कि 20 अपरेल के बाद इन फोर्म के notify होने के पूरे आसार है और उसके एक हफ़ते के अंदर अंदर यहां पर यह हमें अवलेबल हो जाएंगे online income tax के portal पर फिर उसके बाद आप इसके return भर सकते हैं तो जैसे ही यहां पर यह forms अवलेबल हो जाएंगे आप अपने return भर पाएंगे हम आपको time to time update इसके regarding करते रहेंगे तो अगर आपने हमाई चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर कीजिएगा latest updates के लिए पट एक बात आपको जरूर धियान रखनी है जब आप financial year 22 से इसकी return भरने जाएंगे तो उसमें आपको धियान रखना है कि इस बात जो आप return भरेंगे उसकी e-verification के लिए आपके पास सिरफ 30 द पोस्ट करवानी है या फिर अगर e-verification करते हैं तो वो 30 दिन के अंदर अंदर करना है otherwise आपकी return invalid मानी जाएगी मतलब आपने return भरी नहीं है ऐसा यहाँ पर माना जाएगा और अगर हम बात करें कि यह return आपको भरनी कब तक है क्या-क्या due dates रहेंगी तो देखिए अगर यहा पर last date रहने वाली है और अगर आप पर audit applicable होती है तो 31 October रहेगी और transfer pricing के rule अगर आप applicable होते हैं तो 30 November आपकी last date रहने वाली है और अगर आप 31 July की date को miss कर देते हैं तो still आप अपने belated return भर सकते हैं 31 December तक और उसके बाद भी अगर हम updated return की बात करें तो देखिए यहाँ पर financial year 2021 की update return की last date है 31 March 2024, financial year 2021 की last date है 31 March 2025 और financial year जो अभी 22 है इसकी आपकी last date रहने वाली है 31 सिन 2026 कुछ जियो rates है जिनको आपको ज़रूर धियान अखना है आपको 31 July से पहले पहले अपने return भरनी है और यह forms जैसे ही available होंगे हम आपको notify कर देंगे और हमारी अगली वीडियो में मि देंगे तब तक के लिए बाइबाइ